दल भन्जन गुरु सूर्मा वड योदा बहो परुपकारी गुरु हर्गुमिन साब जी महराज बारे भाई गुर्दा सीदे लिखत एशवद दल भन्जन गुरु सूर्मा वड योदा बहो परुपकारी परुपकारी भूर्थी महाबली जोधे ते सूर्में स्रीर करके ते आप रिष्ट पुष्ट सन्न आत्मा करके महाबली ले सूर्में आप जी दा जनम बडाली दे छोया माता गंगा जी दी कुखों आप जी दे पिता बानी दे बोहत साहिब शिरीगुरु अरजन देव जी महाराज आप शिरीगुरु वर्जन देव जी महाराज दी इकलोती अवलाद सन्न सहजे सहजे आप जी दे वडपने दे नाल स्रीर दे वधन दे नाल उमर दे वधन दे नाल अत्यात्व मंडल दावी विखास चलगा रेया चलगा रेया जेड सुधी चोथ नू साहिब गुरु अरजन देव जी महाराज दी शादत तबाद जोती जोत समान तबाद आपने छेमी जोत गुरु नानक देव जी महाराज दी जगमगा के कारज अरंब कर गरता साहिब गुरु हरगुमिन साथ जी महराई देनाल जिड़े शब्द निश्चितोय ने आपनु आख्या गया है मीरी पीरी दे मालक गुरुनानिक देव जी महराई तो लेके गुरु अरजन देव जी महराई तक पीरी दा सिलसला चल दा रहा दर्वेशी दी गल चल दी रही संथ सुरूपदा परचार होंदा रहा लेकिन अज गुरु हरगुमिन साथ जी महराई दे गुरुगर्दी ने शीन होंदे नाल अजीब वरीब घटना घटी के पीरी दे नाल मीरी नू जोड़ देता गया मीरी रेनाल पीरी नू जोड़ देता गया लियाजा आपनू मीरी पीरी दे मालक धन गुरु हरगुमिन साथ जी महराज आख्या जान लगगा लंबी सोचनी तो बाद गुरु हरगुमिन साथ जी महराज ने ऐसा कीता आपनों दिखाई दिता कि जिना कुल सत हुंदा है उना कुल सता नहीं हुंदी और जिना कुल सता हुंदी है उना कुल सत नहीं हुंदा जिना कुल सत है वो संत ने दर्वेश ने फकीर ने इदिना अंद्रूनी समस्यावांदाती समाधान हो जाँदा है चैन के में मिले स्कून के में मिले अनंद के में मिले प्रमात्मा के में मिले इतियादक एजडिया समस्यावा ने इना दा समाधान ते हो जाँदा है पर कुछ समस्यावा मनुखदियां बार में आर्थिक समस्यावा समाजिक समस्यावा राजनेतक समस्यावा इनानो कौन हल करे अगर बार दा जीमन नर्क बने आया ता अंदर दा स्वर्ग भी खत्रिच पह जाँदे अंदर नर्क है ते बार स्वर्ग है यह भी बे मेनी हो जाँदे स्वर्ग दिछ की है इन्द्रियां दा रस धन संपदा दी बाउधात सारी लोडां दी पूर्ती हर कामना दी पूर्ती हो जानी इति स्वर्ग है लेकर जे मन दा चैन नहीं मन दा स्वून नहीं अनंद नहीं ता फिर अंदर दे नर्क बने नहीं अंदर दा स्वर्ग पीरी नाल बनेंगा बार्दा स्वर्ग मीरी नाल बनेंगा अंदर दी दुनिया सवरेगी जद कोई संत होगा और बारों ओही संपन हो सकेगा जे दिकुल सता है जे दिकुल ताकत है कमजोर वास्ते बार्दी दुनिया दिज कोई था नहीं कोई टिकाना ने कमजोर नो दब के रहना पहेगा या मिट जाना पहेगा संसार दा इतियास इस गल्दा सुबूत है कि जड़ी कौम कमजोर रही है मिट गई है या दब के रही है तो दब के रहना भी किसे हद तक मिट जाना है बर्वाग हो जाना है गुरु हर्गुविन साफ जी महराज ने शस्तर धारन कर लए आपनों मेरी पिरीदा मालक आख्या जान लगा चारों पासे चेमे गोईयां शुरू ओईयां कि संत ने तलवार धारन कर लए संत ने धनशबान धारन कर लए संत ने माला दी गल छड़के बंदूग ते तोपां दी गल अरम कर दे एक दिन आप गुजराद दे नेड़े लंगे जारे सन महल आप जी दे नाल सन परवार आप जी दे नाल से लावलश कर पूरे दा पूरा आप जी दे नाल से ता एक फकीर ने आप ते तरक खड़ी कर दे और तरक ऐसी दौलत की ते फकीर की इस्त्री की ते फकीर की और पुत्रांदी होंद की ते संत होना की फिर नाले एया किया हिंदू की ते फकीर की जापदा है एस सवाल किसे मुस्लम फकीर दासी हिंदू की ते फकीर की गुरु हरगोबिन साथ जी महराज ने उत्तर दिता दौलत गुजरान उत्तर निशान इस्तरी इमान फकीर ना हिंदू ना मसल्मान फकीर इना बंदशा तो उच्चा हुदा है फकीर इस कैड तो उच्चा हुदा है गुरुगन साब जी महराई दे बड़े सुन्दर बो ना हम हिंदू ना मुसलमान अल्हे राम के पिंड़ परान असी अल्ला दे गीत गान वाले हैं असी राम दे गीत गान वाले हैं असी राम दी धुन दे चलीन होन वाले हैं अल्या अल्ला तो निछावर होन वाले हैं पर असी हिंदू ते मुस्लिम नहीं क्योंकि ए एक दिवारा ने ते मनुख दी सुतंतरता सारी दी सारी भंग हो जान दी साहिब शिरी गुरु हरगुम साफ जी महराज ने कह दिता जैसे सूरज सारे दे घर चानना करता है बिना वित्करे तो बिना अंत्रे तो सूरज ए नहीं देखता कि में हिंदू दे घर चानना करना है मुस्लिम दे घर नहीं मुस्लिम दे घर चानना करना है इसाई दे घर नहीं इसाई दे घर चाड़ना करना है सिख दे घर नहीं जैसे सूरज सारे जगता साजा है प्रमातमा ते प्रमातमा दे सन्द साजे हों, सारे जगते वो एक कोंदेने तो मेरी पीरिदे मालुक ने इस गलते जोर देता आई सिखो उन्तानों बार दी दुनिया दी भी फिकर करनी पैगे क्योंकि मनुक कुछ बार है कुछ अंदर है सडे सरीर दे अंदर दा पाणी बार दे पाणी नाल जुड़े होई है सडे सरीर दे अंदर दी अगन बार दी अगन नाल जुड़े होई है सड़े शरीर दे अंदर दी पवन ते मिटी बार दी मिटी ते पवन नाल जुड़ी होगे अगर बार दी पवन नाल समंध तुड़ जाए तो अंदर दी भी नहीं रहेगे अगर बार दे पानी नाल समंध तुड़ जाए तो सरीर दे अंदर दा पानी भी नहीं रहेगे जो एक में कहां, अंदरों बारों एक है, तो हिफाज़त अंदर दीवी करनी है, हिफाज़त बार दीवी करनी है, इसे नू लोग ते पर लोग के है, अंदर नू सवारना पर लोग सवारना है, बार नू सवारना लोग सवारना है, लोग सवारना है, धन नाल, सता नाल, पर ल अगर बार दी दुनिया नहीं सवारी तो अंदर दी दुनिया भी कोई सवरी होई नहीं रहेंदेगा सड़ा देश सादू संता देश और इस गल्दी फिकर सी कि सिर्फ पर लोग सवार नहीं लोग दी कोई चिंता ही नहीं लोग दा सानू कोई फिकर नहीं इस नारे दा अंजाम एय होया कि दो हजार साल तक सड़ा देश गुलाम देश इत्थे एरानी आए अखवानी आए डच आए मंगोल आए अरबियन आए फरेंच आए अंग्रेज आए सारे अने इस देश नो गुलाम रखया सचते ए है कि गुलामा ने भी गुलाम बना के रखया क्यो हूं इत्थे पर लोग सवार नहीं दी गल नहीं से दुनिया इस तरीके नाल दो हिस्सियां च्वंडी होई हो कि मैं परलोक दी खातर लोक नू छड़ना, मेरा लोक नाल कोई मतलब नहीं। ति एक ओ है, जड़ा केंदा, ए जग मिठा, अगला कें डिठा, असी ते सिर्फ लोक सवारना, परलोक दी की चिंता करनी परलोक है। कदी कदाई, कोई रुखे जमीन ते ऐसा परमपुर्ख आउंदा है, जो कह देंदा है, ऐ बंदे, एक लोक दे सवारन दे नाल, जीवन नहीं चल सकेगा। दो पैरा नाल सरीर चल दा है, एक पैर नाल पहाडां पे चड़ना बहुत कठट है, एक बांट उठ जाए, एक अक चली जाए, एक कन चला जाए, तो सरीर अध्धा रह जान दा है, अध्धा ग्यान मनुक तो छीन हो जान दा है, जीवन दा अध्धा रस मार रह जान दा तो संपूरन जिंदगी यही है लोग सवारना है परलोग सवारना है जिमें परलोग सवारना है कोई ते परलोग दी दौलत लुटन वाले बहुत ने कोई खिमा शांती सील संजम परम अनंद जब तब करके कठा करे तो काम लुटके ले जा सकता है क्रोद लुटके ले जा सकत और अहंकार लुटके ले सब ले जा सकता है इना तो बचाना है इस अंदर दी दौलत नो बगत कवीर केने ने इस तन मन मधे मदन चोर जिन ग्यान रतन हिर ली नमूर इतिकाम चोर है लोग चोर है मेरा सारा जब तब कीता हुआ चुडा के ले गए नसा के ले गए मैंनो खाल दौलत नो लुटन वाले बौते ने बार दी असमत दौलत ते संस्कृती नो लुटन वाले भी बाउत ने ऐस वास्ते मनुख नो बारों सताधारी बनना चाहिदा है अंदरों सत्वादी बनना चाहिदा है सत अंदर दी ताकत है सता बार दी ताकत है जिस पहलू तो भी कमजोर हो वेगा, जिन्दगी अधूरी हो जाएगी, ते अपूरन ता जड़ी है, ए दुख ते संताप नो जनम देवेगी। साहिब गुरु हरगमिन साब जी महराग ने जड़ इस ढंगदा नारा लाया, तो पुदरती गल है, सताधारी नो उक्याई होने सी, लहाज़ा आपनो गौालियर्दे किले लिज़ कैद कर दरता गया, कसूर आपदा की ही, कसूर इतने ही, कि आप सस्त्रधारी हो गए, सेना र लखन लग पे, और सिख नो उनाने संद दे नाल नाल सिपाई बना लुता, एगल नागवार गुजरी, सताधारियां नो आपनो गौालियर्दे कि दे ले, बंद कर लुता गया, चारों पासे होंदी बगावत देखके, ते गुरु दर्शना दी शर्धा, सिखां दे अंद होई वेक के, जहां गेर नो जुगना दे रहाई दा हुकम सादर की था, तां गुरु हर्गविंस साब जी महराज ने कैदे था, असी तां, जेल तो बार आने, किले तो बार आने, सडे नाल ए जो तुसी बवंजा राजे कैद कर रखे ने, एवी रहा करने पेने, राजिस् चोटे चोटे जागर दाहर, गुवाली अर्दे किले लिच बंदसन और ए टोटल कुल बवंजा सन गुरु हरगुमिन साफ जी महराज ने जड़ उना दी दीन दशा देखी ते आपनों बड़ा तरसाया, इती ठीक है, कि जिस दिन जेल विच गुरु हरगुमिन साफ जी महराज गय है, अंदर कथा की रतन बे प्रवा चल पै, राजियानों सकून मिलेया, कैदियानों दुखे होगे, पीरत होगे, रोण दुखे होगे, आखंड़ गे बादशा, फड़ा सदका, इते शानती बढ़ी होई सी, मन मुझ रस मिल रहे हैं, ते आप दा विचोड़ा किस तरह सारी है, ते आप जा रहे हो, दे आलू सत्गुर ने कहा, नहीं, असी तां के लिए तो सी रहानी होना, सडे नाल इना बवंजा, राजियानों भी अजाद करना पहेगा, कहीं देने जहांगीर ने एह हुकम की था, कि जो जो आप दा दामन पकड़ लेगा, वो बार आ सकेगा, तो बवंजा कलियां वाला, गुरु हरग बिन साब जी महराज ने चोला से लवाया, तो चोला पैने एक एक कली एक एक राजे ने पकड़ ले, इस धंगनाल बवंजा राजे आप देना हो, गौली अरदे के ले तो, आजाद हो, साहवे शिरी गुरु हरगुन साब जी महराज, शरधालों सिखनों किस धंगनाल गलवकडी च लें देने, ए वाक्या आगरा दा जद जहांगीर आपनो आगरे ले आया, ते महला देच निवास पन लगा, सद गुरु केंड लगे ने, असी जमना दे तट देते, खैमा बना के उदेच रहांगे, जहांगीर ने अपना खैमा भी उत्थे गड़ रता, गुरु हरगुन साब जी महराज केंड लगे थड़ जी होंद देना, सिखांदी आवाज आइच फरक पैगा, क्योंके चारों पासे पैरे दार, ते हर बंदे नो आर नहीं देनगे, लाज़ जा सड़े तक संगतां पहुंच नहीं सकनगी है, तो जहांगीर केंड लगा, नहीं पादशा, मैं पैरा खत्म कर देना, जितने चिर घास खोद के बड़ी मुश्किल नाल अपनी अबजीव का चलंगा सी, ओ, जद कन्ना देनाल सौं सुनगा है, कि गुरु हरगमिन साब जी महराज, आगरे रिच आयने, छेती छेती, घास दी पंड, दो कसीरियां दी बेच, पल्ले नाल बन बन, एक दम, दर्शना नो दोड शाम हो चुकी सी, खैमे दे अंदर जो पहला खैमा सी, ओ, जहांगीर दा सी, ते अंदर ओ, पलं ते लेटे आया, मुगल शेंशा दाडियां रख देसं, दस्तार सजा देसं, ते जहांगीर मोतियां, ते होर तरा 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 दे, अभुशना नाल अपने आपनों, सजाया हो शेंशा सी, मुगल शेंशा सी, जाके रख देसं, तो सिख एकदम खैमे दे अंदर चला गया, जहांगीर मो वेख कई मत्था ठेकिया, और दो कसी ए, अग्गे रख दे, हाथ जोड के कहिंदा है, ऐ दीन दुनिया दे मालिक, मैंनु वी नाम दारस दे, मेरा पर लोग सुह इतने बोल, सिख दे मौँ नकले ते जहांगीर केंड लगा, असी दुनिया दे मालिक हां दीन देने, असी इस जहान दे मालिक हां उस देने, यह जो रस पे अनंद है, यह इसी नहीं दे सकते, मैं जहांगीर हाँ, तैन्यूँ जो पर लोग दा रस चाहिदा है, उस दा खेम अगे है, दीन ते दुनिया दा जो मालक है, उदा तंबू अगे है, तुँ अगे चलाजाए, सिख ने एक दम दो कसीरे चुक रहे हैं, ते जहां गीर केंदा है ते तुँ बेट कर चुक रहे हैं, आखर मैं भी शैन शाहा है, ते मेरी वुकत दो कसीरे आवर गी भी नहीं, ज इना दिच मेरी शर्दा है, इना दिच मेरी पावना है, ते मैं एक गुरूनों ही अरपन कर सकदाँ, तैनों नहीं, जहांगीर ने सोने दे मोरादी थैली सिख दे अग्यों रखी, अख्या ले ऐ चुक ले, ए अपने गुरूनों पे एट करें, ते सिख केंदा नहीं, अपना पसीना वगाया है, मेहनत कीती है, खोन पसीना एक करके घास खो देया वेचे है, उस तो ये मेनूं प्राकत हो ए ने, ए पवितर ने, ए पावन ने, ए दो कसीरे पवितर तादी मूर्ती ने, पता नि तेरा धन किस तरह दिन आला है, लेहाजा, पता नि गुरू दी परसंता होनी है के नहीं मैं इत्हैलिया नहीं चुक सकता मैं दो कसीरे लेने एकदम चुक ले जहांगी इर्दे खैमेतों जैसे सिक बार निकले अपने खैमेतों गुरु हरगुमिन साथ जी महराज बार निकले दो कदम इस सिक चले आ भज्यो यार गुरु हरगुमिन साथ जी महराज सिक नों गलवकरी चले लेया आखे अध्धन सिखी ध्धन सिखी कॉमलता दे मुझस्वे गुरु हरगुमिन साथ जी महराज ने अथा प्यार कीता और गलवकरी देच लांदे आई गुरु हरगुमिन साथ जी महराज देच रखदा से गुरु हरगुमिन साथ जी महराज कितने गरीब निवाज ने दीन लक्षक ने आप एक दिन सिरी नगर बारा मूला दे नेड़े शिकार खेड के वापस आरे सन अपने टिकाने ताकी देख देने गंदगी दे ढेर देते एक मासूम मनुखी बच्चा पिया से किसे ने सुट देता से बच्चे दे रोन ते चीखन दी आवाज गुरु हरगुमिन साथ जी महराज दे कन्ना देच भई सत्गुर केंड लगे एक कौन मनुखी बच्चा गंदगी दे ढोर तेरते रो रहे है किसे ने सुटे है सिख भज्जे वे गए है केंड लगे हा माराज मनुखी बच्चा पता नहीं किसे ने सुटे है सत्गुर केंड लगे किसे ने सुटे है चुक ले आव तो सिख केंड लगे माराज इती गंदा बड़ा है करूप बड़ा है बहुत को बड़ा चेरा है इस था बहुत ही करूप है माराज और बहुत ही गंदा है सत्गुर केंड लगे कोई नहीं कोहतरा नहीं ए गंदा नहीं ए सुत्रा होगेगा चुकले ले इस दाना सुतराशाद ए इनु पालेया गुरु हरगुन साथ जी महराज ने तुख्मे तासीर करके मजाकी सुभादा से पर गुरु हरगुन साथ जी महराज दी बक्षिश्दा सद्का ब्रम गैने होया भगत होया महान तपेश्वर होया महान जपेश्वर होया गुरू हरगविन साब जी महराज भी उस देने अथा प्यार कर देसं अतियंद सत्कार कर देसं। गुरू हरगविन साब जी महराज ने इस देश देश सत ते सता दी कठी शमा रोशन की थी। और आखेया सता तो बिना सत नहीं चल सकेगा और सत तो बिना सता बेहुदी डॉक्टर मुहम्मद इकबाल दे बड़े कीमती बो आपके निने जलाले पादशाही हो या जमहूरी तमाशा हो जुदा हो दी सियासत से तो रह जाती है चंगेजी दीन नो अगर सियासत तो कड़ दो तो सियासत बन जान दिये चंगेज़ खां हला तू हिटलर मुशुलेन जुलमदा अखाड़ा बन के रह जान दिये सियासत अगर उस देचों धर्म नो कड़ दीगे दीन नो कड़ दीगे जलाले पात्शाही हो या जमहूरी तमाशा हो जुदा हो दी सियासत से तो रह जाती है चंगेजी सियासत बार दी सता धर्म अंदर दी सता इना दोहान यक जाकरन सड़े देश देच अगर राम धी पूजा हो ये तो सिर्फ इस करके नहीं कि ओ राजासन ओ संत पहले संत राजाबाद देच तो इस करके नहीं कि ओ दौरका दे राजासन नहीं दौरका दे राजाबाद देच बने महायोगी ओ पहले ले तपीश्वर ओ पहले ले संत ओ पह तो जगत स्वर्ग बन जान दा है संत दा मतलब जो सच देच जीरे है अगर ओ राजा बने तो बार दी सारी क्रियाद ते मोर सच दी ओवेगी गुरुनानक देव जी माराज के दिन मौजूदा दौर ते ऐसा है कल जुग रत अगन का कूड अगे रत वाओ ये त्रिशना दा रत है और इनू जूट चला रहे है महापुर्शारी कोशिश हों दी है कि जिन्दगी सच दे आस दे चले जीवन दे हर विवहार दे ते मोर सच दी ओवे ते जद जिन्दगी दे हर विवहार दे ते हर विचार दे ते हर किरदार दे ते मोर सचदी हो जाने गे ता उस समेन नो अख्या जान दाए सत यूग उनते सत यूग है उनते कोई जूठ ने उनते सती सत दाए उनते हर मुनुक सत बोलदाए सत सूनदाए सत सोचदाए सत करदाए तो महापुर्ष आव्वे ने सत जुगनों जनम देन लई और आम सन सारी जीम दाय कल जुगनों जनम देन लई ऐस वासते सत ते सता दा आद काल तो घोल लेया संगर्श रेया गुरु हर्ग बिन साब जी महराज ने इस घोल नो मिटान दी कोशिश की ती और नारा लाया जिदे कुल सता है उदे कुल सत ओवे जिदे कुल सत है उदे कुल ही सता होए ता जगत सुख चैन देनाल रह सकेगा आनंद देनाल रह सकेगा आप जिदी एरी थी लोकानों पसंदना है क्योंके लोग ते वेखना चांदे संत को लकेवर माला ही चाहिए तलवार क्यों है संत साधे सुबादा होगे उन्हें मोतियां दी माला क्यों पहन दी ओ घोड़ा सुवारी क्यों करन लग पे तो चारों पासे श्रीक ते सताधारियां दी विरोगता दा गुरुहरग बिन साथ जी महराज नो सामना करना पे सत गुर ने चार जंगां भी लड़िया और चारही जंगां देज आपनो बकैदा जित प्राप्त होई भारत वासियां दा गुरुहरग बिन साथ जी महराज इस धंग देनाल हुसला वधान दे गए और आख दे गए है कि अगर राज सता नहीं तो धर्म नहीं चलेगा अगर धर्म नहीं ते मनुक शैतान हो जाएगा मनुक हैवान हो जाएगा आप दे विचारान दा आप दे ख्यालान दा बहुपक्षी असर होया और लोकी धड़ा धर गुरु हर गुन साव जी महराय जी सिक्षा ते दिक्षान उमन मन संद सिपाई बन लगते है शस्तर भारी बन लगते है सद्गुर्ण ने आगया की थी और आईदा तो मैंने शस्तर आके भेट करो घोड़े आके भेट करो ताके हर मनुक मजबूत होके जी सके तू इतना कमजोर भी ना हो जणाखना तेरी पगला चचे पर तू इतना जालम भी ना हो के हरेक दी तू पगला इतना ठंडा ना हो के तेनो कोई पैराँ थले कुछल दे वे पर तू इतना गरम भी ना हो के अपने पैराँ थले तू हरेक नो कुछली जाए नहीं खुद जी ते दूजे नो जीन दा हक दे खुद जिन्दा रहे ते दूजे आधी जिंद्गी देख मुसर्दा बाइस बन खुद फुद ए इरां देख सूफी फकीर दा कैना है के ऐ बंदे रस्ते देख इंज चल के तेनो कोई सलाम करन दे मजबूर ना हो अज रहा चुना के सलामत नकुन बाखल्ग चुना जी के कियामत नकुन खलकत दे इस डंगनाल रह कि這रे रेन देनाओ कियामत नाओ तेरे रेन देनाओ पर लेनाओ साहिए गुरहर्ग इन साद जी महराइदाजनम वडाली दे चवया आप जोती जोत समाए सिरी कीरत पुर देच कीरती कर दे आप कीरती दे आप मुझस्मा हूए तो जित्थे आप समाय उस थांदाना हुआ कीरत पुर्ष सिक जगता ए महान पीरत है दर्शन करन वाले गुर्वरगुमिन साहब जी महराई DO उसे देह उог परेघे ते महान प्रेयत ना लें दें और गुरु हर्गुमिन साथ जी महराई दी सिख जगतनों ए देंग के संत ने सिपाई बढ़ना है सिपाई ने संत बढ़ना है गुरु अर्जन बेव जी महराई दी शादत वाद ए भी रस ए क्रांती दी शमा गुरु हर्गुमिन साथ जी महराई ने जिलाई